कुछार कि आप हैं हाइवे किनारे कि यह हैं कि नावाइव किनारे जो दनापोट से बीटा रूट जाता है को प्रसी हाइवे पर हमें हैं और यह देखिए यहां पर हाइवे पर हाइवे जंक्तन है अगर आप पटन नहीं है तो एक बार यहां आकर के देखिए आपको इस रेस्टोरेंट से प्यार हो जाएगा जब कि जब आप यहां का खाना खाएंगे और यहां पर आप कि भूमेंगे तो बिल्कुल यहां के फैन हो जाएंगे तो आज हम आपको लेकर चल रहे हैं हाइवे जंक्शन कि भूमेंगे मंघ साइज करेंगे तो वुमेंगे थूग ses रहे हैं हैं तो आहाल या अप्लाव डिले काया है तो आज हम आपको दिखा रहे हैं हाइवे जंक्सन देखिए बिलकुल परियावरन के बीच में हर्याली के बीच में ये रेस्टोरेंट है और काफी लंबा और स्पेसियस है और एक नेचुरल फिलिंग देता हुआ ये रेस्टोरेंट है और देखिए जगा जगा पर वाल पर पेंटिंग वनाई गई है ये पेंटिंग ओके रही गई है जगा जगा और दूसरा चीज़ हम आपको दिखा देखिए बिलकुल हर्याली थीम पे है और यहां पर देखिए हर चीज जो है कुछ मैसेज देता हुआ मिलेगा आपको तो इंडियन क्रिकेट प्रेयर को देखे फिर ये देखिए प्रेंटिंग है यहां आकर आपको अलग सी सांती और एक अपनापन सा फील होगा आपको लगेगा कि हां पटना में बार बार आकरसित करेगी और मजबूर करेगी कि आप फिर दुबारा यहां जरूर आएंगे तो यह है हाइवे जंक्सन यह बैठने के लिए बनाए गया है कि लोग ओपन में बैठें और यहां भी दखिए ग्रेनरी है और लाइट लगाए गया है जो कि एक बहुत ही अट् सित करेगी और आपको यहां आकर बहुत ही अच्छा फिल होगा तो बने रहिए पटना नगरिया पे और आपको मेरी वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सकाइब शेर चरूर करें ताकि हमारा भी होसला बढ़ता रहे देखिए यहां पर भिंटेज गाड़ियों का सेलफी जोन बनाया गया है और इसका लोग खुब लुप्त उठाबते भी हैं और अंदर जब जाएंगे तो अंदर ओपन में बिलकुल नेचर के गोद में बैठ करके आप देख रहे हैं पार्टी मनाने और बड़े मनाने और लोगों को बैठ कर इंज्वाई करने का एक बहुत ही अच्छा भ्यूज हाइवे जंक्सन में हैं और आप आगे बढ़ेंगे तो चिल्डरेन जोन भी बनाया गया है इस चिल्डरेन जोन में जूले लगाये गया हैं जिससे बच्चे अनंद लेते हैं और बच्चे तो स्टोरेंट मिलेगा यह फुली एसी इसमें बैठ कर आप आराम से खाना खा सकते हैं और किटी पार्टी भी मना सकते हैं आप देख रहे हैं यह हाईवे जंक्सन का रिस्टोरेंट का है तो अब हम आपको उपर की ओर ले जाने वाले हैं तो अब हम चलेंगे उपर के फ्लोर और दिखाएंगे यह सामने में जो दिख रहा है यह आपको पूल है आप इस पर खेल सकते हैं अब हम चलते हैं उपर उपर चलेंगे तो दखिए यहां भी पेंटिंग लगाया गया है बनाया गया है और उपर में लाइटिंग इतनी अच्छी है डेकोरेशन कि आपको एक अलग सांती महसूस होगा और यहां भी कई जोन बनाया गया है सेलफी के पेंटिंग बनाया गया है आप देख रहे हैं और यह रूफ टॉप पे उपन में बैठ कर पाटी करने रेस्टोरेंट का आनंद लिने का एक बहुत ही अच्छा जगा है हाइबे जंक्सन तो बने रहे है पटना नगरिया पर यह जो आप देख रहे हैं यह डिजे फ्लोर है और हम आपको बता दें कि यहां बेकेंड पे सटर्डे संडे को लोग डीजे के धुन पे खोब फूल मस्ती करते हैं और खोब इंज्वाई करते हैं यह बेकेंड पे सिर्फ सटर्डे संडे को होता है और इसके अलावा भी कई फीचर हैं हाईवे जंक्सन पे अगर आप यादगार विकेंड मनाना चाहते हैं तो एक बार फैमली के साथ यहां पे जरूर आएं और आप खुद इस पल को अपने कैमरे में कैद किये विना नहीं रह पाएंगे और ये साम आपका यादगार पल जरूर होगा तो आईए आज हम बात क करते हैं इस हाईवे जंक्सन के पूर्नर राहुल सिंग्जी से हाईख किनारे आपने हाईवे जंक्सन निक्रीक्यकशistas पहले तो एग ये जंक्शन अपनी अलग ही चीज है यहां पर आप जो आते हैं तो सब चुछसे बूल ही आप जैट एक शेहर चरो दूर आते हैं तो भाई, हाईवे सब तो जंसन होना ही चाहिए, तो सब लोग आते हैं और फुल मस्ति करते हैं इस जगह को, इसलिए मैंने इसको हाईवे जंसन रखाया है इस जgon राव हिस्य सब्सक्राइब के सबस्सक्याइब कर लोगों सबस्बने कर विल्क अलग है सबसे बड़ी बात ही और यहां पर बड़े के लिए खानल है तो हरा चीजद जहां पर सब लोग आते हैं आप किया जोड़का देख सकते और यह पूरा कंप्लिटली यह कैफे एडिया है जहां पर नेचुरल एर के साथ आप यहां बैठते हो यहां पर कॉफी पीते हो इसके अलावा हर एक वराइटी आपको यहां मिलेगा नॉन्वेज यहां के सबसे ज्यादा लोग इसको खासियत है यहां पर आते उसमें दूर से न है कि यहां पर लोगों का बहुत नॉन्वेज के लोग का बहुत दिमांड था कि वेज भी रख्या रखा जारे वेज तो है नॉर्मल बट रुकाना से कि मैं स्पेसल यहां तो मैंने साथ इंडिन का भी कॉंसेप्र यहां रखा है यहां पर आपको डोसा इडली उत्पम यह यहां पर आईए एक पर खाक टेश्क करें देखिए आपको डिफिनेटली बहुत अच्छा लगेगा चुकि यह डिमांड काफी था मेरे पास में कि सर आप अतना दूर से आतो हो तो साथ वेज का भी एक कॉंसेप्ट रखिए तो वेज में रखा है विकेंड का क्या होता है विकेंड में हम लोग नें एक स्टेज बना के रखा है जहां पर आपको लाइव डिजय प्लस लाइव कभी हमें मीजिक के साथ साथ आपको गाने का बढ़ी प्रगाम रखते हैं प्लस यहां पर लाइव इस दांस का भी प्रगाम होता है अ फिर बहुत सवजिदे जो कि हम दोग यहां पर सट्रेश तंडे को प्रोड़ाम करते हैं तो यह पुरा फूल पकेज यह जब आप आप थे तो यह खाने के साथ आपको मिज़िक बिलता है आपको लाइएस सॉंग मिलता है यहां पर कभी कभी हम लोग करते हैं हर एक न्यू यह पर पर्सफिश भी होती है तो तो यह करते रहा हूं कि यह हाइवे जिंग्स अपने आप में एक बहुत अलग चीज है जो कि आपको अल्मॉस्ट आट ओफ बिहार मिलता था जैसे फूना हो गया डैली हो गया बैंगलोर हो गया पोलकता हो गया बट इस बार पतना में भी हाइवे जिंग्स का इस कॉंसेप् और इसे साथ फैमली भी बहुत पसंद कर सकते हैं क्योंकि आप यहां पर आप देख सकते हैं आप यहां पर सबसे इंपोर्टेंट है कि लोग राइव करके इतने दूर से आते हैं उनको पसंद रावल जी आपने हाइवे जंग्सन का कैसे निव रखी किस सबसे पहले तो मै मैं अपनी पढ़ाई एड्यूकेशन बाहर से किया हूं और जो मैं पूने में था तो मैं हम इसा चाहता है कि वहां से कुछ प्रोग्राम करो और तो ड्राइव वे करके कहीं दूर जाओ तो लोनावला जाय करता था एक बहाना हो तो चाह पीने का और हम लोग ड्राइव वे कर लोग जाते थे और आते थे वाज जाते थे नुट बद फट्टना में मैं सेटल हुआ तो यह से खाना था नहीं पतना और मैं बहुत दीन सर सोंचे दखेंगी मैं बिजनेस में हूं रियल इस्टेट बिजनेस में हूं तो मुझे बहुत एक अंदर से मतलब कहते की मुझे थी कि मैं एक ऐसा रेस्टोरेंट को लूँ रेस्टोर्ण मतलिब ऐसा जगह खोलू रिजॉर्ट आपको छोटा यहां पर लोग आए बैट करें जवाय करें मस्ती करें और यहां पर टाइम पास करें तो मुझे एक कॉंसेट मिला मैं पतना से कम से कम 20 किलोमेटर दूर इस तासमें में पत्जाल से कम विलोमेटर एक बी में भी मेंपान यहाँ ज करें लेखमें bilang को यहां झाला है? झाला है? पत्यक्या झाला है, झाला है, स्समाज़ आपक इस आवंगेश्वाजर ऱ. कRIम悠iden कर छकाों एकुराण सकतर के लुड़ बतीनी के रवघए हैं कि अबिंट कर दोकिनन के कर दोकिन की वी पूल से विर साई में एल प् contarे और यहां का माहल बाद अच्छा लेका बच्चों के लिए यहां खेलने का बाद अच्छा बश्था है जो आप फैमिली के साथ सकते हैं कर दो दो पैमिली के लाद उख हैं कि लोग आ रहे हैं तो आप लोग यहां पर हमेशा आते हैं कि आज आई हैं निए फर्स्ट बार आए हैं कैसा लगा यहां का बहुत अच्छा है यहां का फूड भी अच्छा है भी अच्छा है सब कुछ अच्छा है क्या चीज आपको सबसे अच्छा बच्छों के लिए गार तो देखिए बच्चे के साथ बड़े भी यहां अपने रंग में रंग जाते हैं और यह है हाइवे जंग्सन की खासियत मैं करना चाहता हूं कि मेंडी भाइक बहुत अलग होतार यहां कि मैं इनका बहुत अलग होता में देखा बिल्कुल डेफनेटली आप आईए इनका जो जो जिस तरीके से ये कैप्चर करते हैं एक चीजों के लिए बिल्कुल माविलेस है तो मनीज भाई बहुत महनत कर रहे हैं अपने चीजों को लेकर आप मैं भी यही बुलूंगा या आप लोग इनको फॉलो किजिए और बहुत से बहुत इनको सपोर्ट कीजिए क्योंकि महनत कर रहे हैं खुद पर खुद अपने पैड़ों पर खड़े हो रहे हैं सबसे बड़ी बात है इंडिपेंडन तो मैं ही चाहूंगा कि आप फॉलो किजिए नहीं और बने रहे हैं पटना नगरिया पर मेरी अगली वीडियो मे सबसे ज्यादा दे रहा है प्लेस्मेंट तो देखें कैसे होता है केंपस सेलेक्शन